Hi, it's math, it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो ये क्वेश्चन मेरे पास डाउट्स में पूछा गया कि सर बताओ क्वेश्चन को कैसे फास्ट वे से सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि जो एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है या जो हमने लगाया पहली बार में बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड था, बहुत ज़्यादा लेंथियर क्वेश्चन था, तो हम इस क्वेश्चन को करें कैसे। तो Geometry का ये बहुत ईजी क्वेश्चन है और बहुत बार पहले एग्जाम्स में आ चुका है। तो आइए पहले इस क्वेश्चन को हम समझते हैं, करना क्या है, कैसे नहीं करना और कौन सा अप्रोच अगर हम इसको लगाएँ या आपके एग्जाम में कभी भी ये क्वेश्चन आया तो उसको सॉल्व कैसे करें। तो क्या लिया है, length of each side of triangle ABC is 9 centimetre, मतलब ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल है जहाँ BC बेस पे कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं एक्स वाई। तो चलो सबसे पहले हम क्या ड्रॉ करते हैं, सबसे पहले हम ड्रॉ करते हैं इक्विलेटरल ट्रायंगल। BC बेस है तो इसको नीचे ले लेते हैं, so this is A B C, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल ड्रॉ हुआ। BC टोटल लेंथ 9 दिया हुआ है, मुझे पता है कि टोटल लेंथ 9 दिया हुआ और सारे साइड्स भी 9 सेंटीमीटर है, तो बहुत इजीली डिवाइड हो जाएगा। एक्स से सी का डिस्टेंस 3 सेंटीमीटर है, तो यहां से यहां का मैं डिस्टेंस मान लेता हूं 3 सेंटीमीटर है। एंड वाई से बी का डिस्टेंस 4 सेंटीमीटर है, तो वाई से 4 का 4 सेंटीमीटर है। टोटल लेंथ हमारा 9 सेंटीमीटर, तो ये 2 यूनिट होगा। अब क्वेश्चन पूछा गया है कि A X is to A Y का रेशियो क्या है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि ये AY और AX का रेशियो क्या है। तो बहुत बार जो जनता सॉल्व करती है वो बोलती है कि इक्विलेटरल ट्रायंगल में हम परपेंडिकुलर ड्रॉप कर देंगे, हाइट निकालेंगे, बेस निकालेंगे, रेशियो से हम सब्ट्रैक्ट करते जाएंगे, क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो ये गलती आप मत करना, ये बेसिक अप्रोच है। बेसिक अप्रोच क्या है कि हम एल्टीट्यूड निकाल के, मुझे एल्टीट्यूड पता है, देन हम पाइथागोरस लगा के सॉल्व कर देंगे। तो तभी तो आपको टाइम लगी क्योंकि आपने बहुत बेसिक अप्रोच से निकाल दिया। बॉस जब भी क्वेश्चन इस टाइप का दिखता है तो आपसे बात की गई है सीवीएन की बात की गई है, जिसमें आपको बहुत सारा इंफॉर्मेशन है, सारे साइड का लेंथ पता है। तो जब भी अगर आपके पास सीवीएन का क्वेश्चन कभी भी दिखता है एग्जाम में, और एग्जाम में सीवीएन के क्वेश्चन में आपको मैं क्या बताना चाहता हूं, आइसोसेलेस ट्रायंगल के साथ क्वेश्चन दिखता है। मान लो ये ए है, ये ए है, वो भी आइसोसेलेस ट्रायंगल है, आपने कहा इक्विलेटरल ट्रायंगल है, मैंने कहा कि चलो ये दोनों साइड सेम है। अगर कभी भी आइसोसेलेस ट्रायंगल का क्वेश्चन आपके पास दिखता है और आपको किसी सीवीएन के लेंथ निकालने की बात होती है और बेस का डिस्टेंस एम एन है, दीज आर द वैल्यूज, तो हम बोलते हैं लगाए हम क्या, स्टीवर्ट थ्योरम। तो जो एडी स्क्वायर होता है with the Stewart theorem in isosceles, वो क्या होता है, A square minus M N. बस अगर आप इतना याद कर पाओ, this is A square product of these two sides into M N, these are the values. अगर आप इसको लगा दो तो आपका आंसर विद इन सेकंड्स आना स्टार्ट हो जाएगा। चलिए मैं Stewart theorem in isosceles triangle लगाता हूं। मुझे अगर AY निकालनी है तो AY का मतलब हो जाएगा क्या, this into this with this square, अगर मैं निकालूं तो 81। यहां से यहां आपका 4 है, यहां से यहां 5 है, तो माइनस ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा 61, तो AY हो जाएगा रूट सिक्सटी वन।
अगर मैं AX स्क्वायर निकालना स्टार्ट कर दूं तो AX के साथ भी ये दोनों लेंथ कितना है 81, यहां से यहां का x में हम काम कर रहे हैं 3 है और यहां से यहां का आपका कितना है 6 है, माइनस एटीन, ये कितना चला जाएगा, ये चला जाएगा 63। तो answer of this question is root sixty three is to sixty one. Hardly a minute question है ये। अगर आप ये यूज करते हो, आपको देखना क्या था, आइसोसेलेस ट्रायंगल, आपने कहा इक्विलेटरल ट्रायंगल है, कोई बात नहीं, इक्विलेटरल ट्रायंगल भी आइसोसेलेस ट्रायंगल की प्रॉपर्टी होल्ड करता है। हमने कहा इस दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, दैट इज 81 और 4 into five twenty, this is A Y, ये मेरा AY निकल जाएगा, AY स्क्वायर निकल जाएगा एक्चुअली। तो मैंने AY को रूट निकाल दिया, फिर हम इसको कॉल सॉल्व करते हैं, ये मेरा 3 है, मेरा 6 है, तो 81 माइनस 18 इज 63, हमने इसको सॉल्व कर दिया और रूट में निकाल दिया, यही हमारा आंसर है। तो ये जो आपका टाइम कंज्यूमिंग है क्योंकि आप सही मेथड यूज नहीं कर पा रहे हो। हाँ, आप अगर परपेंडिकुलर ड्रॉप करके सॉल्व करोगे तो एक्चुअली आपका टाइम लेगा, और आपके एग्जाम में अगर आप टाइम को सेव करते हो ना तो आप एग्जाम सेव करते हो बहुत बार। तो टाइम को सेव कीजिए, एग्जाम को सेव कीजिए, और बहुत सारे इस टाइप के कॉन्सेप्ट्स इस यूट्यूब चैनल पे हैं, आप Geometry का प्लेलिस्ट देख लो, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस वहां पे डाले हुए हैं और बहुत सारे क्वेश्चंस वहां एग्जाम में दिखते हैं। तो अगला जो कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, इन्फॉर्मेशन बहुत जल्द आपके पास आने वाला है। अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं तो आप telegram ग्रुप में मुझको डायरेक्ट भेज दो, मैं उस क्वेश्चन को सॉल्व करके आपको दे दूंगा। तो this one is the fastest method. ये आपका क्या है, ये आपका फास्टेस्ट मेथड है Stewart in the isosceles triangle, जो बहुत सारे एग्जाम्स में दिखा है। और भी जितने भी स्टीवर्ट थ्योरम्स हैं आपको पता होना चाहिए, मैं धीरे धीरे आपको बताता रहूंगा। तो answer this question is root sixty three is to sixty one. तो मिलते हैं अगले कॉन्सेप्ट वीडियो में। Myself Amiya, God bless you, happy learning and bye bye.